मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को बिहार का बॉस बना चुके हैं। अब बिहार का बॉस कैसे बना चुके हैं तो आप गौर कीजिए। भारतीय जनता पार्टी के नेता मार खाते हैं, नीतीश कुमार आकर उस पर कुछ भी नहीं बोलते, वो उस बयान से तमाम चीजों से किनारा कर लेते हैं। लेकिन आगे आगे कौन आता है? तेजस्वी यादव। सदन में नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी को जवाब नहीं देते, जवाब कौन देता है? तो तेजस्वी यादव। किसी भी मुद्दे पर नीतीश कुमार नहीं बोलते, बल्कि बोलता कौन है? तो तेजस्वी यादव। और इसी बात को लेकर कहा जा रहा है कि 2025 में नीतीश कुमार कह चुके हैं कि तेजस्वी यादव नेतृत्व करेंगे, तो तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार समय रहते धीरे-धीरे करके आगे बढ़ा रहे हैं। और इसी पर आगे हम चर्चा करेंगे कि क्या वाकई में मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार हैं, लेकिन तेजस्वी यादव का जो हस्तक्षेप है, जो उनका प्रभाव है, वो बढ़ रहा है और पिछले कुछ दिनों के दौरान यह सब कुछ दिख रहा है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। तेजस्वी यादव पर जिस दिन सीबीआई ने चार्जशीट किया, अगर कहा जाता है कि नीतीश कुमार पहले वाले नीतीश कुमार रहते तो तेजस्वी यादव पर दबाव बनाते कि तुम इस्तीफा दो, लेकिन नीतीश कुमार की पार्टी तेजस्वी यादव के साथ खुलकर खड़ी रही। इसका सीधा संदेश गया कि नीतीश कुमार अब तेजस्वी यादव को खुले तौर पर आगे बढ़ा रहे हैं। मतलब कि नीतीश कुमार का भी मिशन यह हो गया है कि तेजस्वी यादव को 2025 में मुख्यमंत्री बनाना है। और नीतीश कुमार इन तमाम चीजों को कई दफा बोल चुके हैं कि 2025 का नेतृत्व आपको ही करना है। वे मंच से भाषण देते देते इशारा करके कह देते हैं कि 2025 में तो यही सब कुछ देखेंगे। मतलब कि वो तेजस्वी यादव को आगे बढ़ा रहे हैं और अब तमाम चीजें धीरे-धीरे दिख रही हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, विधायकों को, सांसदों को पटना में पीटा जाता है। बतौर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इस पर आकर तत्काल बोलना चाहिए था, लेकिन सरकार की तरफ से आगे कौन आता है तो तेजस्वी यादव आते हैं। जबकि नीतीश कुमार का भारतीय जनता पार्टी के साथ दशकों का रिश्ता रहा है। जो वहां पर सांसद पीटे गए, विधायक पीटे गए, वो कई विधायक मंत्री बनकर नीतीश कुमार के साथ काम कर चुके हैं और उन तमाम लोगों को पीटा गया, लेकिन नीतीश कुमार ने एक शब्द नहीं बोला, बल्कि तेजस्वी यादव को आगे किया। सदन के अंदर तेजस्वी यादव भारतीय जनता पार्टी को जवाब देते हैं, नीतीश कुमार चुप्पी साधे रहते हैं। और इसी बात को लेकर कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार अब अपने तरफ से तेजस्वी यादव को धीरे-धीरे करके आगे बढ़ा रहे हैं। तेजस्वी यादव धीरे-धीरे इसी प्रकार से आगे बढ़ जाएंगे। और एक प्रकार से आप यह भी समझिए कि तेजस्वी यादव आकर इन तमाम चीजों पर जब बोलते हैं तो एक हिडन मैसेज, मतलब कि एक गुप्त संदेश इनकी पार्टी के नेताओं को भी जाता है कि आप इस गलतफहमी में मत रहिए कि नीतीश कुमार की सरकार में हमारी कुछ चलती नहीं, बल्कि आरजेडी को बराबर तवज्जो दी जाती है जो जदयू और राजद की सरकार है, और तेजस्वी यादव इन तमाम मुद्दे पर आकर बोलते हैं। अब 2025 में तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बनाएंगे, शायद नीतीश कुमार ने अपने मन में इस बात को ठान लिया है। और अगर 2025 तक सब कुछ ठीक रहा तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि जैसे नीतीश कुमार तेजस्वी को आगे बढ़ा रहे हैं, हो ना हो नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को वाकई में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा देंगे अगर 2025 का विधानसभा चुनाव नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव मिलकर जीत लेते हैं। फिलहाल तेजस्वी यादव को एक एक सीढ़ी नीतीश कुमार आगे बढ़ा रहे हैं। नीतीश कुमार को तकलीफ जरूर होती है, तकलीफ तब होती है जब आरजेडी का कोई नेता उनके खिलाफ बोलता है, लेकिन जब नीतीश कुमार उस पर उंगली उठाते हैं तो तेजस्वी यादव और लालू यादव अपने नेता के खिलाफ हो जाते हैं, जो कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को संतुष्ट करने के लिए पर्याप्त होता है। और शायद उसी संतुष्टि का परिणाम है कि नीतीश कुमार अब तमाम जो मुख्य मुद्दे हैं उन पर खुद ना बोलकर तेजस्वी यादव को सरकार की तरफ से आगे करते हैं और तेजस्वी यादव बोलते हैं और सरकार की तरफ से जो बोलेगा, जो फैसला लेगा, उसका कद धीरे धीरे आगे बढ़ता जाएगा। फिलहाल अब आगे देखते रहिए कि बिहार की राजनीति में क्या कुछ होता है। नीतीश कुमार अगर तेजस्वी के साथ रह गए तो 2025 में तेजस्वी यादव का मुख्यमंत्री बनना कंफर्म माना जा रहा है, लेकिन अगर नीतीश कुमार इधर से उधर हो गए तब तेजस्वी यादव का सपना भी टूटना तय माना जा रहा है। आपकी प्रतिक्रिया इस पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।